हेलो गाइस एंड वेलकम तो एटोर मोटर राइट तो आज हम बात करने वाले हैं यामाहा करते हैं एंप्टी-03 के लुक्स की इसके लुक्स यामाहा ने बहुत शार्प बनाय है बहुत अग्रेसिव लगती है आपको नेकेड स्पॉड वर्जन में आपको 300 CC में अच्छी लगती है जो के कॉंपटिशन दे सकते हैं अच्छा खासा अब बात करते हैं इस बाइक के इं स्ट्रोक फोर वैल्व डियो एच्छी इंजन आता है जिसकी मैक्जिमम पार आपको फोर्टी वन पॉइंट फोर पीएस एट टेन थाउजन सेवन हंडेट फिफ्टी आर्पिम और जिसका मैक्जिमम टार्क आपको 29.6 न्यूटन मिटर एट 9000 आर्पिम बाइक की पावर औ आपको 6-speed gearbox दे जाते हैं जो कि आपको टूरिंग करने में बहुत मदद करेंगे mt03 की टॉप स्पीड आपको कंपनी क्लेम करती है 170 किलोमेटर पर और की जो के बहुत ज्यादा है 300 कैटिगरी की साप से और आप 180 तक टच कर सकते हैं क्योंकि यामा के तरफ से आ रही है का फ्रंट टायर और रियर में 140 70 17 इंच का रियर टायर टायर वाइडर है लेकिन 300 CC कैटिगरी में आपको रियर में 150 सेक्षन का देना चाहिए था यामाने इधर कॉस्ट कटिंग की है ब्रेक्स की बात करने हो तो आपको डूल डिस्क भी डूल चैनल ABS मिलता है और फ्रंट का साइज है 298 mm और रियर डिस्क का साइज है 220 mm और आपको ABS मिलने की वज़द से सेव भी हो गया आपको चलाने में बाइक आप इंस्ट्रूमेंट कांसोल की बात करने हो तो आपको फूली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कांसोल मिलता है जिसमें आपको नेसेसरी के अलावा अनेसेसरी भी आपको इंफॉर्मेशन दी जाती है जैसे के स्पीडोमेटर टैकोमेटर ओडोमेटर ट्रिप मेटर फ्यूल गेज बैटरी इंडिकेटर ABS लाइट गेर पोजिशन इंडिकेटर इंजन टेंपरेचर लाइट आपको सब कुछ इंफॉर्मेशन इस डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल में मिल जाती है तो इसमें आपको कोई कमी महसूस नहीं होगी सस्पेंशन की बात करनों तो आपको फ्रंट में 37 mm का अपसाइड डाउन फोक मिलता है और रियर में मोनो शॉक मिलता है अब मैं बात करूं अपसाइड डाउन फोक की तो यह बाइक के लुक को इनहांस भी करता और आपको एक फीचर प्रोवाइड करता है जैसिस की बात कर सब्सक्राइब करेंगे तो आपको आपको चलाने में कोई तकलीफ नहीं होगी क्योंकि सीटाइड बहुत कम रखी गई है ग्राउन के लेंस वन सिक्स्टी एमम रहने की वजह से आपको गड़ों के रास्ते आफ रोडिंग भी करेंगे तो आपको आपके बाइक को कोई तक सब्सक्राइब करेंगे तो आपको हैडलाइट टेल लाइट और इंडिकेडर इस सब कुछ आपको LED उनित मिलते हैं आपको कहीं भी हालेजन देखने को नहीं मिलता अब बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस की अब यह बाइक की प्राइस थीन लाक एक शोरों हो सकती है क्योंकि Yamaha brand के तरफ से है इसलिए थोड़ी बहुत costly भी लगेगे आपको लेकिन इसमें आपको features भी अच्छे देते हैं और engine की power figures भी बहुत अच्छे हैं आपको top speed भी अच्छी मिलती है माइलेज भी अच्छी मिलती है अब बात कर लेते हैं आपको इसी चैनल पर जल्द से जल्द अपडेट कर दिया जाएगा तो गाइस वीडियो को लाइक करो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो अब बात कर लेते हैं की कॉंपिशन की बाइक कांपिशन होता है के टीम ड्यूक 390 ब्यूशुक इस बैसे और दूसरा कॉंपीटीशन जाता है होंडा सीवी 300 अर यह भी बाइक से हो सकता है क्योंकि भी 300 सीची कर टिकरी की बाइक है और एक बाइक आती है जो के बैनली TNT 300i यह तीनों बाइक इसे कड़ा टकर दे सकते हैं लेकिन यह बाइक के जो लुक्स हैं MT-03 की बात करना हूं है इसके लुक बहुत अच्छे हैं और यमा ब्रेंड के अंडर राने से आपको इंजन भी पावरफुल देखने को मिल सकता है तो जब भी बाइक लाउंच होगी तो आपको इस चैनल पर सब कुछ रिव्यू के साथ मिल जाएगा तो इस वीडियो को लाइक करो अपने दोस्ते के साथ शेयर करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो आज की वीडियो में इतना ही चलता हूं गाइस गुडबाइ